सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और फिजिक्स के सबसे लास्ट चैप्टर के एपिसोड में, जैसे कि ये फिजिक्स का सबसे अंतिम चैप्टर है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंफॉर्मेटिव चैप्टर होने वाला है। ये चैप्टर से जितना भी objective बन जाएगा पूरा का पूरा objective आप सभी के बीच शेयर कर रहा हूं। तो क्यों ना इस वीडियो के साथ आप अपनी एक छोटी सी साझेदारी को शेयर करें कि वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, तब जा कर के किसी अनसब्सक्राइबर के पास पहुंचे। एनीवे, मैं यही कहना चाहूँगा कि ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा इसी चैप्टर से क्वेश्चन अराइज किए जाते हैं। बिहार बोर्ड सबसे ज़्यादा विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव से लगभग objective पूछ लेता है। और इसके पहले माने मैं बताऊं, फिजिक्स का जो पहला चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, वो भी वीडियो अगर आप नहीं देखोगे तो जरूर देख लीजिएगा। पहला चैप्टर प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन से भी खूब objective पूछता है, भर पेट। उसके बाद से विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ठीक है ना। अगर सेकंड प्रायोरिटी दिया जाता है तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, यानी फर्स्ट और लास्ट ये दोनों से खूब दबा के जो है ना objective पूछा जाता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करना है। और मैं कहूँगा कि एक बार में objective क्लियर मान के चलिए कि नहीं हो पाया, मतलब पूरा का पूरा दिमाग में नहीं बैठ पाया, तो इस वीडियो को बार बार जो है ना वीडियो को चला करके और पूरा का पूरा objective अपने दिमाग में फिट कर लीजिए, ताकि एक भी objective Bihar board से अगर क्वेश्चन अराइज हो जाए, ठीक है ना, इस चैप्टर से, तो objective छूटे नहीं। तो चलिए बिना देर के इस चैप्टर से जितना भी objective बन जाने वाला है पूरा का पूरा हम लोग objective कर लेते हैं। So let's go to start.
तो बात करते हैं यहाँ पर फिजिक्स का सबसे लास्ट बोले तो अंतिम चैप्टर। इससे जितना भी वन लाइनर objective है वो टोटल आप सभी के बीच शेयर कर रहा हूँ। और आपको कमेंट जो कर रहे हैं, इस कमेंट से मेरे को मतलब मैं क्या बताऊं, कमेंट मतलब कुछ ऐसे ऐसे विद्यार्थी हैं ना जो कुछ अजीबो गरीब कमेंट कर रहे हैं। मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि कमेंट आप लोग थोड़ा सा सोच समझ के किया कीजिए। ये objective वन लाइनर है, ठीक है ना, और बहुत ही हल्का हल्का क्वेश्चन मैं रख रहा हूं ताकि इससे आपके लेवल की पहचान हो सके कि सच में आपकी तैयारी अच्छी है या नहीं है। लेकिन आप लोग क्या कर रहे हैं, आप लोग हल्का हल्का क्वेश्चन देख करके कमेंट कर रहे हैं क्या कि सर ये इतना हल्का हल्का क्वेश्चन और इससे हम लोग बिहार टॉप कर जाएंगे। मैं यही कहना चाहता हूं कि आप लोग सबसे पहले हल्के हल्के क्वेश्चन करके देखिए। अगर आपको लग रहा है कि बिल्कुल ये हमसे माने बन जा रहा है, ए टू जेड बन जा रहा है, एक भी क्वेश्चन के साथ मतलब मिस नहीं हो रहा है, तो हम समझेंगे कि आपका पूरा का पूरा तैयारी अच्छा है। इसके बाद से तो हम वैकल्पिक लेकर के आएंगे ना, पूरे चार ऑप्शन रहेंगे जिसमें क्या होगा, आपको एक सही उत्तर ढूंढना होगा। आज के इस अंतिम क्लास यानी फिजिक्स के जो अंतिम क्लास है, ये अंतिम लेसन है, लेसन 4, ठीक है ना, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, जो कि पहला प्रश्न है। यहाँ पर देखेंगे, अंगूठा विद्युत धारा की दिशा में तथा अंगुलियां चालक के ओर हो, इसे क्या कहेंगे? इसे कहेंगे दक्षिण हस्त नियम, ठीक है।
अगला प्रश्न देखेंगे, परिनालिका में किस तरह का लोहा उपयोग किया जाता है, ठीक है ना, तो ये नर्म लोहा का, ठीक है, हार्ड लोहा का नहीं। ये क्वेश्चन भी भी आई करके लिख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन मतलब दो साल लगातार पूछा है, पिछला आप रिकॉर्ड उठा करके देख सकते हैं, ठीक है ना, कि परिनालिका में किस प्रकार के लोहा का इस्तेमाल किया जाता है, तो नर्म लोहा का, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे कि विद्युत रोधी तांबे के तार की बेलन की फेरो वाली कुंडली को क्या कहते हैं, तो भाई परिनालिका कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, आपकी स्क्रीन पर है कि परिनालिका के भीतर उत्पन्न प्रबल चुंबकीय क्षेत्र को क्या कहते हैं, तो विद्युत चुंबक कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे जरा, तर्जनी हो चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है ना, मान के चलिए सॉरी हो गया, तर्जनी को चुंबकीय क्षेत्र, मध्यमा को, ठीक है ना, धारा की ओर तथा बल की ओर अंगूठा हो, इसे क्या कहते हैं, तो फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम। मतलब फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम का पूरा का पूरा जो है ना यहाँ पर लाइन को लिख दिया गया है, ठीक है ना, इस हिसाब से कुछ नए अंदाज में, ठीक है ना। किस भौतिक वैज्ञानिक ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण का पता लगाया, माइकल फैराडे ने 1831, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन जो तैयार किया गया है ना, ये जो हम लोग ऑफलाइन क्लास चलाते हैं, ये ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे बच्चों से हम लोग खुद जो objective लिखवाए हैं ना, वो objective तैयार किया हुआ है और वही objective आप सभी के बीच शेयर भी किया जा रहा है। अब इसके बाद से बहुत सारे objective question तैयार किए जाएंगे, मैंने फिर से प्रत्येक लेसन से मतलब एक एक objective ढूंढ ढूंढ कर निकालेंगे हम लोग और पूरा का पूरा objective आप सभी के बीच शेयर करेंगे, यानी संपूर्ण तैयारी करा दी जाएगी, इससे आपका पूरा बेहतर तैयारी हो जाएगा, ठीक है। फालतू का कमेंट करना आप लोग बंद कीजिए, ठीक है ना। और जो कह रहे हैं ना कि अभी आप लोग पहली बार एग्जाम देने के लिए जा रहे हो, हो सकता है कि जिसका दिन खराब हुआ होगा, जो पिछली बार फेल हुआ होगा, तो वो दूसरी बार एग्जाम देने जा रहा हो और उसको कुछ ज़्यादा ही अनुभव हो, कुछ ज़्यादा ही ओवर कॉन्फिडेंस में बात कर रहा हो, तो उसे लग रहा हो कि ये क्वेश्चन में कोई दम नहीं है। बट जो जीवन में पहली बार एग्जाम देने जा रहा है ना, मैट्रिक में ऊपर वाला करे कि उसका फर्स्ट अटैम्प्ट हो जाए, यानी कि पहले ही दफ़ा में उसका मैट्रिक में बढ़िया रिजल्ट आ जाए, ताकि वो फिर से आकर के कमेंट करे कि thank you sir, आप लोगों ने जो भी मोटिवेशन दिया, जो भी मतलब अंदर से जो एक एनर्जी जो जगाया, जो फील्स दिया आप लोगों ने अपनी बातों से, वो हम बहुत अच्छे ढंग से तैयारी करके और Science में बहुत अच्छा नंबर लेकर के आए, ठीक है। तो ये वो स्टूडेंट होते हैं जो फालतू के कमेंट करते हैं, क्वेश्चन में दम नहीं, जैसे लगता है क्या कि दो चार बार एग्जाम दिया है, फेल हुआ है, उसके बाद से अनुभव हुआ है, ठीक है ना। तो फालतू की इस तरीके का कमेंट ना किया जाए, क्वेश्चन जो कराया जाए ठंडे दिमाग से जो है ना इस क्वेश्चन को अपने दिमाग में फिट कर लीजिए, उसके बाद से वैकल्पिक क्वेश्चन कराया जाएगा, वो भी आप अपने दिमाग में फिट कर लेंगे। सातवां नंबर प्रश्न है, विद्युत धारा की उपस्थिति संचित कौन करता है, तो गैल्वेनोमीटर करता है, ठीक है। <clears throat> थोड़ा बहुत हिंदी जो है ना स्टूडेंट ने कुछ गलत तरीके से लिखा है, बट मैं उसको सुधार करके बोल रहा हूँ। आठ नंबर, जिस धारा का मान दिशा निश्चित समय के अनुसार बदले वो क्या कहलाता है? तो प्रत्यावर्ती धारा कहलाता है, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे कि जिस धारा का दिशा मान नहीं बदलाता है उसे क्या कहते हैं? दिष्ट धारा कहते हैं, ठीक है ना। अब आइए, आवर्ती का मापन होता है क्या चीज़, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग, इसको आ, मतलब जो है ना छोड़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन के साथ थोड़ा सा मतलब जो है ना डाउट है, बट इसको छोड़ते हैं, ठीक है ना। चूँकि देखिए ये क्या है ना, अर्थिंग का तार लिखा गया, मतलब न्यूट्रल तार ही होता है, ठीक है ना। न्यूट्रल तार का रंग होता है तो हरा होता है, तो चलिए कोई ये क्वेश्चन में उतना दम नहीं है, बट यहाँ पर देखिए उदासीन तार या ऋणात्मक तार का रंग कैसा होता है, तो ठंडा तार या रंग या ब्लू ब्लैक येलो वगैरह कह सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए विद्युतमय तार या ऋणात्मक तार का रंग कैसा होता है, तो गर्म तार, ठीक है ना, रंग लाल होता है, ठीक है ना। उसके बाद से बात करते हैं विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं, तो जनित्र कहते हैं, जनरेटर, ठीक है ना। लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है बहुत अधिक, ठीक है ना, अनंत तक लगभग। उसके बाद से यहाँ पर देखिए एक कूलम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो six into ten to the power eighteen electron, ठीक है। उसके बाद से है अगला प्रश्न, एक इलेक्ट्रॉन में कितने कूलाम होते हैं, तो minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। प्रोटॉन की बात करें तो एक प्रोटॉन में कितने कूलाम होते हैं, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है, ये याद रखिएगा। एक मिली एम्पियर में कितना एम्पियर होगा, तो दस के पावर माइनस तीन एम्पियर, ठीक है। उसके बाद से देखेंगे अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि एक माइक्रो एम्पियर में कितना एम्पियर होगा, तो दस के पावर माइनस छः, ठीक है ना। उसके बाद से सर्किट में करंट को कौन मापता है, तो गैल्वेनोमीटर मापता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिए, मैं फास्ट करा रहा हूँ, इससे क्या है कि आप लोग ये नहीं समझिएगा कि मतलब मैं बहुत तेज़ी से करा रहा हूँ। अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत फास्ट करा रहा हूँ तो थोड़ा सा धीरे करके सुन सकते हैं, बट क्वेश्चन को जरूर जो है ना हर एक क्वेश्चन से विजिट कर लीजिए बाबू, इसलिए कि देखिए इससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है ना। चौबीस नंबर प्रश्न देखेंगे, सर्किट में दो सिरों के बीच विद्युत विभवांतर की गणना कौन करता है, तो वोल्ट मीटर करता है, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे कि प्रत्यक्ष या प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को मापने के लिए किसका उपयोग होता है, तो एमीटर का होता है, ठीक है। उसके बाद से अगला है एमीटर का सूत्र क्या होता है, तो आई बराबर वी बाई आर, ठीक है ना। विद्युत धारा का सुचालक कौन सा तत्व है, तो चांदी है, ठीक है। उसके बाद से विद्युत धारा का कुचालक कौन है, तो सूखी हुई लकड़ी हो सकती है या कोई भी हो सकता है, मतलब इंसुलेटर का काम जिसे विद्युत धारा जिसे इलेक्ट्रॉन प्रवाह न करे, ठीक है ना। अब आइए, हीरा में विद्युत धारा का मान होता है शून्य है, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न है, और ये इस चैप्टर का सबसे अंतिम प्रश्न है, क्या हीरा विद्युत का सुचालक है? तो नहीं, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। तो देखिए जिस भी तत्व के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं लगभग लगभग उसमें विद्युत का, ठीक है ना, क्या होता है, कहीं ना कहीं से विद्युत का प्रवाह होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, ठीक है ना। क्योंकि इलेक्ट्रॉन का दौड़ना ही विद्युत धारा कहलाता है और विद्युत धारा से हमें जो बिजली प्राप्त होती है उसे हम अपने घरों को रोशनी कर पाते हैं।
तो उम्मीद करते हैं कि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट और पावरफुल लगा होगा। तो आज के इस वीडियो में मतलब विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के साथ पूरा का पूरा फिजिक्स का चैप्टर समाप्त कर लिए। अब आगे जो हम लोग को समझना है और पढ़ना है, प्रत्येक चैप्टर वाइज जो objective करना है वो होगा बायोलॉजी। तो हमारा नेक्स्ट बार किस पर होने वाला है, बायोलॉजी से। यानी बायोलॉजी के प्रत्येक चैप्टर से मैं पूरा का पूरा objective जिस तरीके से फिजिक्स केमिस्ट्री कराया उस तरीके से बायोलॉजी के प्रत्येक चैप्टर वाइज जो है ना objective वन लाइनर आप सभी के बीच शेयर करूंगा। अंत में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि आपको घबराना नहीं है, ये objective के बाद एक वैकल्पिक objective सीरीज शुरू होने वाला है, वो भी लाइव के थ्रू, तो आपको चैनल पर बने रहना है। तो मैं अंत में फिर से यही कहना चाहूँगा कि वीडियो को अभी से नहीं लाइक किए होंगे, अभी भी नहीं लाइक किए होंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।